हाय गाइस, वेलकम बैक. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव सेक्टर्स के बारे में जो कि इंडिया के अंदर ग्रो कर रहे हैं। इसी के साथ साथ हम समझने की कोशिश करेंगे कि उनके पीछे के ग्रोथ ड्राइवर्स क्या हैं, वो ग्रो क्यों कर रहे हैं और वो किस तरह के इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम शॉर्ट में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। बट अगर आप चाहते हैं कि मैं इन सेक्टर्स पे, इन इंडस्ट्रीज़ पे डिटेल में भी वीडियो बनाऊं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। बट इससे पहले कि हम यहाँ पे वीडियो को शुरू करें, जैसे कि आपको पता है इस चैनल का जो हमेशा से पर्पस रहा है वो हमेशा एजुकेशन के लिए रहा है। तो अगर हम किसी भी कंपनी के बारे में बीच में डिस्कस करते हैं तो वो किसी भी तरह की स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, वो सिर्फ हम डिस्कशन पर्पसेस के लिए उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसी के साथ साथ जैसे कि आपको पता है कि मैं इस चैनल पे कंसिस्टेंट वीडियोस नहीं डाल पा रहा, मैं रेगुलर नहीं हो पा रहा, तो वन ऑफ द वे जिससे हम इस चैनल को ग्रो कर सकते हैं that is spreading word of mouth. तो अगर आपको इस चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा हो, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हो, तो आई होप आप इन्हें आगे भी शेयर करें ताकि हम इस चैनल को साथ साथ ग्रो भी कर सकें। तो विदाउट एनी डिले इस वीडियो को शुरू करते हैं। बट इससे पहले कि हम सेक्टर्स के बारे में बात करें, यहाँ पे एक चीज़ को समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, that is area of circle of competence. अब ये area of circle and competence है क्या? तो area of circle of competence मतलब वो कौन से एरियाज हैं जहाँ पे आपकी सर्कल ऑफ एक्सपर्टीज लाया करती है, वो कौन से सेक्टर्स हैं या फिर वो कौन से इंडस्ट्रीज हैं जिन्हें आप अच्छे से समझ पा रहे हो। और इस चीज़ को समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के टाइम पे जो हमारे नॉर्मल ह्यूमंस की नॉलेज का ग्राफ होता है वो कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पे काफ़ी बड़ा सर्कल होता है जहाँ पे हमें लगता है कि हमें काफ़ी चीज़ों के बारे में पता है, बट रियलिटी में हमें उन चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता ही नहीं होता। और उसी बड़े सर्कल के अंदर एक छोटा सर्कल लाया करता है जिस चीज़ों के बारे में हमें रियलिटी में पता होता है और सही में पता होता है, और वहीं पे हमारा Circle of Competence लाया करता है। और ये जो Circle of Competence का कंसेप्ट है, अगर आप इसे अच्छे से इंप्लीमेंट करें तो आप काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को अवॉइड कर सकते हो और काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हो। और ये जो कंसेप्ट है इसे वॉरेन बफेट भी ओवर द ईयर्स यूज़ करते आए हैं। अगर आप वॉरेन बफेट की 1996 की annual, annual share holder letter को पढ़ो तो वहाँ पे वॉरेन बफेट बताते हैं कि एक इन्वेस्टर को हमेशा उन्हीं कंपनीज को इवैल्यूएट करना चाहिए जिसे वो समझ पा रहा है, जो कि उसकी एबिलिटी के अंदर लाया करती है। हमेशा हमें उन्हीं कंपनीज को फोकस करना चाहिए जो कि हमारी Circle of Competence में लाया करती है। और यहाँ पे इस सर्कल का जो साइज़ है वो भी ज़्यादा मैटर नहीं करता, बट अगर हम अपनी लिमिटेशंस को समझ पा रहे हैं, अगर हम अपनी बाउंड्रीज़ को समझ पा रहे हैं, तो ये चीज़ काफ़ी मैटर करती है। तो यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करते हैं। हम में से most of the people restaurants की बेसिक से इकोनॉमिक्स को समझते हैं। तो एक, एक अगर हम ओवरव्यू लें, यहाँ पे सबसे पहले हम लैंड को खरीदते हैं या फिर उसे रेंट पे लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम कुछ पैसे को स्पेंड करते हैं ताकि उसे हम आउटफिट कर सकें। उसके बाद यहाँ पे हम कुछ लोगों को हायर कर से, करते हैं जो कि कुक कर सकें, जो कि, अ, सर्व कर सकें। और अगर हम बिजनेस मॉडल साइड की बात करें, यहाँ पे हमें इनफ ट्रैफिक चाहिए होती है ताकि हम एक अप्रिशिएट प्राइस को सेट कर सकें, जिसकी वजह से हमारे जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हैं वो कवर हो सकें और हमें प्रॉफिटेबिलिटी आ सके।
अब यहाँ पे इसी फॉर्मूले को, इस बेसिक से फॉर्मूले को most of the restaurants follow करते हैं। तो अगर हम इस बेसिक से फॉर्मूले को थोड़ा डिटेल में समझें विद बेसिक्स ऑफ accounting, हम रेस्टोरेंट रिलेटेड बिजनेसेस में और अच्छे से इन्वेस्ट कर सकते हैं। बट आज के टाइम पे अगर हम देखें, मोस्ट ऑफ द इन्वेस्टर्स हैं, जो मोस्ट ऑफ द पीपल हैं, वो इस तरह की किसी भी चीज़ को फॉलो नहीं करते। उन्हें पता ही नहीं होता कि वो किस तरह की कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं। जिस तरह की कंपनीज में उन्होंने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया होता है, उन्हें उनके बारे में भी नॉलेज नहीं होती। तो आईबीएम के जो फाउंडर हैं मिस्टर टॉम वेटसन, वो बताते हैं कि I am no genius, मैं किसी भी तरह का जीनियस नहीं हूँ। I am good at spots and I play around that spots. उसके अलावा अगर हम वॉरेन बफेट या फिर चार्ली मंगर की भी बात करें तो यहाँ पे उन्होंने भी बर्कशायर हैथवे को कुछ इसी तरह से रन किया है। उन्होंने हमेशा उन्हीं तरह की कंपनीज में इन्वेस्ट किया है जिन्हें वो समझते थे। इसके अलावा अगर हम चार्ली मंगर की बात करें, जब चार्ली मंगर से पूछा गया था लाइफ में हमें किस तरह की अप्रोच को फॉलो करना चाहिए ताकि हम लिमिटेड टाइम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस को फॉलो कर सकें, तो यहाँ पे उन्होंने ये कहा था कि हमें हमेशा खुद की कॉम्पिटिटिव एज को समझना चाहिए कि हमारी जो एज है वो कहाँ है और हमें उस एज के अराउंड ही खेलते रहना चाहिए, हमें अपने Circle of Competence में ही खेलते रहना चाहिए। अब यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं कि इस Circle of Competence के कंसेप्ट को हम प्रैक्टिकली किस तरह से बिल्ड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो पहला स्टेप है that is understand what you already know. अब यहाँ पे काफ़ी फेमस स्टार्टअप इन्वेस्टर हैं मिस्टर नवल रविकांत, इन्हें मैं काफ़ी फॉलो करता हूँ, इनके ट्वीट्स को भी मैं काफ़ी बार रीट्वीट करता हूँ। तो यहाँ पे नवल रविकांत एक चीज़ के बारे में काफ़ी बात करते हैं, दैट इज़ स्पेसिफिक नॉलेज। अब ये स्पेसिफिक नॉलेज है क्या? तो स्पेसिफिक नॉलेज कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके बारे में हम सीख सकें। स्पेसिफिक नॉलेज एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारी जनरल क्यूरियोसिटी में लाई करती है। इसके बारे में हम नेचुरली पैशनेट होते हैं। ये चीज़ हमारे जेन्युइन जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट होता है उसके अंदर लाई करती है। तो यहाँ पे नवल रविकांत कहते हैं कि हमें स्पेसिफिक नॉलेज को समझना चाहिए और उसके ऊपर ही बिल्ड ऑन करते रहना चाहिए। अब यहाँ पे जो Circle of Competence का कंसेप्ट है वो भी कुछ काफ़ी सिमिलर है। यहाँ पे हमें स्टेप वन, स्टेप वन के अंदर डिफाइन करना है कि वो कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं या फिर सेक्टर्स हैं या कंपनीज हैं जिसके बारे में हम समझ पा रहे हैं जो कि हमारी सर्कल में लाई करती है। यहाँ पे जो सेकंड स्टेप है that is define your boundaries. अभी हमने फर्स्ट स्टेप के अंदर ये तो डिफाइन कर लिया कि वो कौन सी कंपनीज हैं या फिर सेक्टर्स हैं जो कि हमारी Circle of Competence में लाई करती हैं। अभी हमें उनकी बाउंड्रीज को डिफाइन करना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गलती से भी अगर हम इस बाउंड्रीज के बाहर चले जाते हैं तो ये चीज़ काफ़ी डेंजरस साबित हो सकती है। इसके ऊपर चार्ली मंगर भी कहते हैं it is really important to stay within your Circle of Competence, but अगर आप अपने सर्कल की बाउंड्रीज को खुद के लिए डिफाइन नहीं कर पा रहे हो then you don't have real mastery of that field. यहाँ पे जो थर्ड स्टेप है that is slowly expand your circle over the time. अब यहाँ पे आके काफ़ी लोग ना कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि अभी तो हमने बात की थी कि आपको अपने Circle of Competence में ही रहना चाहिए। अब हम अपने Circle of Competence को एक्सपेंड कैसे करें?
अब ये जो प्रोसेस है ये कोई भी एक दिन की प्रोसेस नहीं है। जैसे कि हमें पता है कि इन्वेस्टिंग की वर्ल्ड में हमें हर दिन सीखना पड़ता है, हम हर दिन कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो ऐसे ही अगर आप अपनी सर्कल को डेली स्लोली स्लोली पुश करते हो तो लॉन्ग टर्म में आप अपने लिए कॉम्पिटेटिव एज क्रिएट कर सकते हो। तो इसी तरह से आपको अपनी Circle of Competence पे फोकस करना है और उन्हीं सेक्टर को फोकस करना है जिसे आप अच्छे से समझ पा रहे हो। तो चलिए हम फाइनली उन सेक्टर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो पहला सेक्टर है दैट इज़ बैंकिंग सेक्टर। तो अगर हम बैंकिंग सेक्टर के ओवरऑल स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पे इंडिया के बैंकिंग सेक्टर को जो रेगुलेटरी बॉडी रेगुलेट करती है उसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, मतलब कि आरबीआई। और आरबीआई यहाँ पे दो तरह के बैंक्स को रेगुलेट करती है। First is scheduled banks and second is non scheduled banks. तो जो शेड्यूल्ड बैंक्स हैं वो भी आके दो कैटेगरी, कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं। First is commercial banks and second is cooperative banks. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कमर्शियल बैंक्स के बारे में। तो यहाँ पे जो कमर्शियल बैंक्स हैं ये भी आगे फोर कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं। First is public sector bank, जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा। सेकंड हमारे पास है प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, जैसे कि एच डी एफ सी बैंक या फिर कोटक महिंद्रा बैंक। थर्ड कैटेगरी है फॉरेन बैंक्स, जैसे कि सिटी बैंक या फिर बैंक ऑफ अमेरिका। और जो फोर्थ कैटेगरी है वो है रीजनल रूरल बैंक्स। और ये जो बैंक्स होते हैं ये रीजन वाइज बेस्ड होते हैं, जैसे कि केरला ग्रामीण बैंक या फिर पंजाब ग्रामीण बैंक। और ये जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं ये कॉमर्शियल बैंक्स के द्वारा ही चलाए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड कैटेगरी है दैट इज़ कोऑपरेटिव बैंक्स। तो कोऑपरेटिव बैंक्स भी आगे तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है। First is state cooperative banks, जैसे कि हरियाणा स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या फिर पंजाब स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या फिर Gujarat state cooperative bank. Second जो कैटेगरी है that is district cooperative bank और ये डिस्ट्रिक्ट वाइड बेस, बेस होते हैं। थर्ड जो कैटेगरी है that is other cooperative banks. और यहाँ पे जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं इनका जो मेन फोकस रहता है वो रहता है स्मॉल बिजनेसेस पे या फिर स्मॉल फार्मर्स पे या उन तरह के लोगों को लोन देते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इंडियन बैंकिंग सेक्टर के टोटल बैंकिंग एसेट को देखें तो 2018 में जो टोटल एसेट्स थे वो 2.41 ट्रिलियन डॉलर्स के थे, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 2.52 ट्रिलियन डॉलर्स के हो चुके थे, जिसमें से 1529 बिलियन डॉलर्स के जो एसेट्स थे वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के थे। बाकी के 814 बिलियन डॉलर्स के जो एसेट्स थे वो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के थे और बाकी के 179 जो बिलियन डॉलर्स के एसेट्स थे वो अदर सेक्टर्स के थे। तो यहाँ से हमें पता लग रहा है कि 60% के जो टोटल एसेट्स हैं वो पब्लिक सेक्टर से आती हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें क्रेडिट ग्रोथ के बारे में तो 2016 में जो बैंक्स के क्रेडिट्स थे दैट वाज अराउंड 1.466 ट्रिलियन डॉलर्स, जो कि यहाँ पे 2020 में विद द सी जी आर ऑफ लगभग 4% 1.698 ट्रिलियन डॉलर्स के हो चुके हैं। और यहाँ पे जो डिमांड है ये बहुत कॉर्पोरेट और रिटेल कैटेगरी से देखने को मिली है।
दूसरी ओर अगर हम बात करें डिपॉजिट साइड डिपॉजिट साइड के बारे में तो 2016 में जो टोटल डिपॉजिट्स थे वो 1.149 ट्रिलियन डॉलर्स के थे, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 1.939 ट्रिलियन डॉलर्स के हो चुके थे। तो यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं कि डिपॉजिट साइड में हमें एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिली है। बट इस ग्रोथ के पीछे के रीजंस क्या हैं? तो इस ग्रोथ के पीछे के जो सबसे बड़ा रीज़न है दैट इज़ गवर्नमेंट सपोर्ट. तो यहाँ पे गवर्नमेंट काफ़ी फोकस कर रही है ताकि वो बैंकिंग सेक्टर को और प्रमोट कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर सके। और यहाँ पे जो ये अपॉर्चुनिटी ऑफ ग्रोथ है वो हमें प्राइवेट सेक्टर में भी काफ़ी देखने को मिल रही है। बट अगर हम यहाँ पे ओवरऑल इंडस्ट्री के ग्रोथ ड्राइवर्स की बात करें तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा ग्रोथ ड्राइवर है वो अगेन है दैट इज़ गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स। तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि banking sector is the root fundamental of economy, मतलब कि यहाँ पे इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए बैंकिंग सेक्टर का काफ़ी बड़ा रोल प्ले होता है, क्योंकि यहाँ पे जब तक बैंक्स लोन नहीं देंगे उससे यहाँ पे बिजनेसेस ग्रो नहीं करेंगे, और जब तक बिजनेसेस ग्रो नहीं करेंगे उसकी वजह से यहाँ पे इकोनॉमी ग्रो नहीं करेगी। And that is the reason यहाँ पे जब बैंक्स लोन देते हैं या फिर क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं उसकी वजह से इकोनॉमी के अंदर स्पेंडिंग पावर इंक्रीज होती है, और जब स्पेंडिंग पावर इंक्रीज होती है उसकी वजह से यहाँ पे इकोनॉमी ग्रो करती है। और यही रीज़न है कि यहाँ पे गवर्नमेंट का इस सेक्टर को काफ़ी बड़ा सपोर्ट देखने को मिलता है, फिर चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो या फिर प्राइवेट सेक्टर हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे गवर्नमेंट ने 2017 में काफ़ी सारे अमेंडमेंट बिल पास किए थे, इसकी वजह से यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम होती है एनपीए की प्रॉब्लम, उसे सॉल्व किया जा सके। उसी के साथ साथ यहाँ पे गवर्नमेंट रिकैपिटलाइजेशन पे काफ़ी फोकस कर रही थी रिसेंटली, और गवर्नमेंट अब प्राइवेटाइजेशन पे भी काफ़ी फोकस कर रही है। तो ये सभी फैक्टर्स हैं और ये जो सबसे बड़ा फैक्टर है कि जो इस सेक्टर को सबसे ज़्यादा सपोर्ट करता है। इसके अलावा यहाँ पे जो सेकंड ड्राइवर है दैट इज़ इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग। अब यहाँ पे ये भी इकोनॉमी से लिंक्ड है, क्योंकि यहाँ पे एज अ नेशन हमें ग्रो करने के लिए एक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ चाहिए होती है दैट इज़ इंफ्रास्ट्रक्चर. अब यहाँ पे जो अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की बात करें तो ये काफ़ी कैपिटल इंटेंसिव सेक्टर है, मतलब कि यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज होती हैं इन्हें ग्रो करने के लिए काफ़ी कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। अब इस कैपिटल के लिए जो ये कंपनीज होती हैं ये बैंक के पास जाती हैं और उनसे वहाँ से लोन लेती हैं। तो इसीलिए यहाँ पे बैंक सेक्टर की ग्रोथ के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है। और अगर आपने यहाँ पे रिसेंट जो यूनियन बजट था उसे सुना हो, यहाँ पे गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स को काफ़ी बड़ी एलोकेशन दी है। उसके अलावा यहाँ पे जो थर्ड ड्राइवर है that is digital lending and mobile banking. अब यहाँ पे अगर हम over the past few years देखें, डिजिटल लेंडिंग और मोबाइल बैंकिंग की जो मार्केट है इसने काफ़ी ग्रोथ दिखाई है और इसके पीछे के भी सेम रीजंस हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट की काफ़ी सारी स्कीम्स आई थी, काफ़ी सारी इनिशिएटिव्स ले रही है, गवर्नमेंट डिजिटलाइजेशन पे काफ़ी फोकस कर रही है और इसी वजह से यहाँ पे जो मार्केट है काफ़ी ग्रो हो रही है। तो इंडिया की जो डिजिटल लेंडिंग मार्केट है 2018 में 75 बिलियन डॉलर्स की थी and as per BCG digital lending report 2019 एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2023 तक ये मार्केट वन ट्रिलियन डॉलर्स की हो सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें फिनटेक मार्केट के बारे में तो फिनटेक मार्केट ने फिनटेक कंपनीज ने रिसेंटली काफ़ी वीसी फंडिंग रेज की है, जिसके बारे में हम किसी और दिन बात करेंगे। बट इस तरह से ये जो फैक्टर्स हैं बैंकिंग इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रहे हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं सेकंड सेक्टर के बारे में, दैट इज़ इंश्योरेंस सेक्टर। तो यहाँ पे इंडिया का जो इंश्योरेंस सेक्टर है उसे जो रेगुलेटरी बॉडी रेगुलेट करती है दैट इज़ आरडीआई, मतलब कि insurance regulatory and development authority. और यहाँ पे इंडिया का जो इंश्योरेंस सेक्टर है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है। First is life insurance segment and second is non life insurance segment. और यहाँ पे जो ये नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट है ये भी आगे फोर कैटेगरीज में डिवाइडेड है। First is marine segment, second is health insurance, third is motor insurance और फोर्थ इज फायर इंश्योरेंस। और ये जो पूरा सेक्टर है ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आता है। तो अगर आपने रिसेंटली सुना भी हो, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पे 3000 करोड़ की इन्फ्यूजन की अनाउंसमेंट की थी ताकि वो स्टेट इंश्योरेंस कंपनीज की हेल्थ को इंप्रूव कर सके। तो अगर हम सबसे पहले बात करें लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट के बारे में, तो 2020 के डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रीमियम मार्केट सेगमेंट में एलआईसी के पास सबसे बड़ा मार्केट शेयर था ऑफ अराउंड 52.78% एज अ पब्लिक प्लेयर। और यहाँ पे अगर आपने रिसेंटली सुना भी हो, हमारी यूनियन मिनिस्टर ने एलआईसी के आईपीओ के बारे में डिस्कशन की थी और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि एलआईसी यहाँ पे 1 लाख करोड़ रुपीस तक रेस कर सकता है, जिसकी वजह, जिसकी वजह से यहाँ पे जो एलआईसी का मार्केट कैप है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड प्लेयर है that is HDFC Standard Life, और इसके पास यहाँ पे 17.48% का मार्केट शेयर है और ये एज अ लीडिंग प्लेयर है प्राइवेट सेक्टर के अंदर। उसके बाद यहाँ पे एसबीआई और आईसीआईसीआई जैसे प्लेयर भी मार्केट शेयर को शेयर करते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें नो लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट के बारे में, तो यहाँ पे ग्रोस प्रीमियम में पब्लिक सेक्टर के पास ही सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर है। तो यहाँ पे पब्लिक सेक्टर के अंदर न्यू इंडिया इंश्योरेंस के पास सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर है ऑफ अराउंड 14.6%। उसके बाद अगर हम बात करें प्राइवेट सेक्टर के बारे में, तो यहाँ पे आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के पास 7.1% का मार्केट शेयर है और ये भी एज अ लीडिंग प्लेयर है। और यहाँ पे जो बाकी का मार्केट शेयर है वो रेस्ट ऑफ द जो पब्लिक और बहुत प्राइवेट प्लेयर्स है वो शेयर करते हैं। बट यहाँ पे अगर हम ओवरऑल सेक्टोरल शेयर की बात करें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि प्राइवेट सेक्टर ने मार्केट शेयर गेन किया है। तो अगर हम बात करें लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट के बारे में, तो 2019 में प्राइवेट सेक्टर का 33.5% का स्टेक था, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 33.8% का स्टेक हो चुका था। उसके बाद अगर हम बात करें नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट के बारे में, तो 2019 में प्राइवेट सेक्टर का 47.9% का स्टेक था, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 48% का स्टेक हो चुका था। इसके अलावा यहाँ पे एक और हाईलाइटिंग पॉइंट है, बट उसे समझने के लिए यहाँ पे हमें टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस प्लान्स को समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे दो तरह के इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं। First is linked insurance plans and second is non linked insurance plans. तो अगर हम लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स की बात करें तो लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स एक तरह के इन्वेस्टमेंट प्लस इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं और इसलिए यहाँ पे स्टॉक मार्केट से लिंक्ड होते हैं।
और यहाँ पे जो रिटर्न्स होती है वो भी मार्केट फ्लक्चुएशंस पे काफ़ी डिपेंड होती है और इसे हम यूलिप्स के नाम से भी जानते हैं, आपने काफ़ी सुना होगा। सेकेंड तरह के जो इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं, मतलब कि नॉन लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स, ये सिंपल ट्रेडिशनल इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं जो कि स्टॉक मार्केट से बिल्कुल भी लिंक नहीं होते और इसलिए यहाँ पे जो रिस्क फैक्टर होता है वो काफ़ी कम होता है और मैच्योरिटी अमाउंट काफ़ी सही होता है और इसे हम नॉर्मल टर्म इंश्योरेंस के नाम से भी जानते हैं। बट यहाँ पे over the past two three years हमने एक स्लाइट शिफ्ट देखा है कि लोग यहाँ पे नॉन लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स को प्रेफर कर रहे हैं और पर्सनली मुझे भी नॉन लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स पसंद हैं, पर उसके बारे में हम किसी और दिन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम ओवरऑल मार्केट साइज़ की बात करें तो 2020 में जो इंडिया की इंश्योरेंस मार्केट थी वो 280 बिलियन डॉलर्स की थी और आईबीएफ की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2023 तक ये 5.2% के सीजीआर से ग्रो होगी। तो पेनिट्रेशन की बात करें, पेनिट्रेशन मतलब कि टोटल परसेंटेज मार्केट की कितनी परसेंटेज ऑफ मार्केट है जो कि उस प्रोडक्ट को यूज़ करती है। तो इंश्योरेंस के केस में यहाँ पे पेनिट्रेशन मतलब प्रीमियम परसेंटेज ऑफ जीडीपी। तो 2015 में जो मार्केट पेनिट्रेशन थी दैट वाज अराउंड 3.3% की, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 3.8% की हो चुकी थी। उसके बाद अगर हम बात करें डेंसिटी के बारे में, तो यहाँ पे 2015 में जो मार्केट डेंसिटी थी वो 55 बिलियन डॉलर्स की थी, जो कि 2020 में इंक्रीज होकर 78 बिलियन डॉलर्स की हो चुकी थी। चलिए अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि वो कौन से ग्रोथ ड्राइवर्स हैं जो कि इस सेक्टर को सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला ग्रोथ ड्राइवर है that is financial industry growth, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है क्योंकि यहाँ पे जिस तरह से फाइनेंशियल इंडस्ट्री ग्रो करेगी at the end of day insurance industry भी उसी तरह से ग्रो करेगी। फिर चाहे अगर हम बात करें हाई डिस्पोजेबल इनकम के बारे में या फिर अगर हम बात करें फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में, और ड्यूरिंग द रिसेंट टाइम्स हमने देखा ही है कि यहाँ पे जो फाइनेंशियल अवेयरनेस का फैक्टर है वो काफ़ी इंक्रीज हो रहा है, वो काफ़ी इंप्रूव हो रहा है। लोग यहाँ पे रियलाइज़ कर रहे हैं कि जो रिस्क मिटिगेशन है, जो प्रोटेक्शन है, वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट यहाँ पे एजुकेशन के साथ साथ एक और चीज़ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है that is easy availability and easy accessibility. और यहीं से हमारा सेकंड पॉइंट आ जाता है दैट इज़ डिजिटलाइजेशन. तो ड्यूरिंग द रिसेंट टाइम यहाँ पे जो ये इंश्योरेंस प्लेयर्स हैं इन्होंने रियलाइज़ किया जी कि जो ट्रेडिशनल वे हुआ करता था इंश्योरेंस को बेचने का, जहाँ पे जो इंश्योरेंस एजेंट हुआ करता था वो आपको वन ओ वन इंश्योरेंस बेचता था, वो ज़्यादा दिन तक सस्टेन नहीं कर पाएगा। तो इसी वजह से यहाँ पे डिजिटलाइजेशन पे काफ़ी फोकस किया जा रहा है। करंटली अगर हम बात करें इंडिया के अंदर 100 से ज़्यादा इंश्योरेंस टेक के स्टार्टअप ऑपरेट कर रहे हैं, जिसमें से यहाँ पे जो पॉलिसी बाजार है वो एज अ लीडिंग प्लेयर है with 50% of total market share. और यहाँ पे as per some reports India की जो इंश्योरेंस टेक्नोलॉजी मार्केट है वो एशिया की second biggest insurance technology market है with 35% of total market share. उसके अलावा यहाँ पे जो थर्ड ग्रोथ ड्राइवर है that is growth in specific segments. तो ड्यूरिंग द रिसेंट टाइम यहाँ पे कुछ सेगमेंट्स ने काफ़ी ज़्यादा डिमांड दिखाई है, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ दिखाई है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें मोटर इंश्योरेंस के बारे में तो due to the automobile segment में जो एक्सपेंशन चल रही है उसकी वजह से यहाँ पे जो मोटर इंश्योरेंस की सेगमेंट है उसने काफ़ी डिमांड दिखाई है। उसके अलावा यहाँ पे मार्च 2021 में कोविड की वजह से हेल्थ इंश्योरेंस की मार्केट ने भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड दिखाई है। तो ये सभी जो फैक्टर्स हैं, ये सभी जो ग्रोथ ड्राइवर्स हैं, ये इंश्योरेंस सेक्टर की मार्केट को सपोर्ट कर रहे हैं। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। बाकी के जो सेक्टर हैं हम वो इस वीडियो के सेकंड पार्ट में कवर करेंगे और आपके इस वीडियो के बारे में जो फीडबैक है आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए अगर आपने मुझे TWITTER और INSTAGRAM पे फॉलो नहीं कर रखा तो ये मेरे TWITTER और INSTAGRAM हैंडल्स हैं, आप मुझे वहाँ जाके भी फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you so much.